जी, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और आज फिर एक नया टॉपिक लेके, जैसे कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा, पहले दुबई और फिर स्पेन और यूरोप और ऑल ओवर कंट्रीज़। और मैंने कहा कि मुझे बड़े सवाल आ रहे हैं इस बारे में और काफ़ी लोग इस कोशिश में लगे हुए हैं कि हम किसी तरह Dubai freelancer visa ले लें और हम दुबई चले जाएं और दुबई से आगे फिर हम यूरोप चले जाएं या किसी भी कंट्री में चले जाएं। तो उधर से जाना हमारे लिए बड़ा आसान है और Dubai freelancer visa ले लेते हैं। और इसी के साथ साथ कुछ लोगों के माइंड में ये भी डर रहता है कि ये ना हो कि हमारे साथ फ़्रॉड हो जाए, कोई स्कैम हो जाए। तो अगर फ्री लांसर वीज़ा लेना भी है तो हम किस से लें और कैसे लें? और दूसरी बात ये है कि ख़ाली बात ये नहीं कि आपने फ्री लांसर वीज़ा लेना, बात साथ ये भी है कि अगर आप फ्री लांसर वीज़ा लेने जा रहे हैं तो उसमें भी कैटेगरीज़ होती हैं और आगे वीज़ा अप्लाई करने वाला बंदा जो जाएगा दुबई में और यूरोप का या किसी भी कंट्री का वीज़ा अप्लाई करेगा, अगर अपनी अच्छी सैलरी शो करेगा तो उसके साथ जो उसका स्केल जो होगा या डेजिग्नेशन होगा वो भी तो अच्छा होना चाहिए ना। उस हिसाब से फिर उसकी सैलरी उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र होनी चाहिए। तो खैर वो तो दुबई में काफ़ी काम चल रहे हैं, काफ़ी ऐसे लोग हैं। आप अच्छा वीज़ा लेके मैनेजर मार्केटिंग का, कोई सुपरवाइज़र का, कोई मतलब कि अच्छा वीज़ा लेकर आप जाते हैं, कोई IT के डिपार्टमेंट में जाते हैं, तो अगर आपकी उतनी सैलरी नहीं भी होती तो काफ़ी ऐसे लोग हैं वो आपसे पैसे चार्ज करते हैं, आपसे अपना कार्ड अपना आपका कार्ड ले लेते हैं। तो उस जो आप डेट बताते हैं उस डेट पे अपने आपके अकाउंट में पैसे डालते हैं और ख़ुद ही एक दो दिन बाद वो उस उन पैसों को निकाल लेते हैं। खैर दुबई में ये सारे सिलसिले चल रहे हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हम दुबई में बदनाम भी बहुत हैं। जैसे कि आपको पता है कि लोग जाते हैं वहाँ, मतलब कि जैसे ही एमिरेट्स आईडी बनी, अपना क्रेडिट कार्ड लिया, आईफोन इंस्टॉलमेंट इंस्टॉलमेंट पे निकलवाया और वहाँ से गायब। तो खैर हमें ये काम नहीं करना चाहिए, हमारे मुल्क का नाम ख़राब होता है। हम कोशिश करें कि अपने मुल्क का नाम बनाएं। जैसे कि आप लोग जो टूर करने वाले हैं, आप लोगों को पता है कि आप जैसे भी किसी भी कंट्री में जाते हैं तो हमारे मतलब के पासपोर्ट की कोई वर्थ नहीं है। तो जैसे कि मैंने भी ट्रैवल किया, आपके आपके साथ वीडियोस में तो अपना तजर्बा शेयर किया कि पहले ही हमारी इतनी अच्छी वर्थ है कि हमारे पासपोर्ट को वो यूँ फेंकते हैं। तो प्लीज़ खुदारा हमें और ख़राब मत करें। तो हमारे पासपोर्ट की वैल्यू अगर आप मज़ीद बना नहीं सकते तो उसको मज़ीद गिराएँ बिना। अच्छा, चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। और टॉपिक शुरू करने से पहले बात यह कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें प्लीज़, और इसको सपोर्ट करें। अच्छा, freelancer visa freelancer visa अगर आप ले भी लेते हैं तो उसमें कैटेगरीज तो होती हैं, आपको पता है। और अगर जैसे जिन लोगों की क्वालिफ़िकेशन नहीं है या जिन लोगों को लोगों के पास अच्छा स्किल नहीं है, तो उन देखें अच्छे वीज़े के लिए फ्रीलांसर अच्छे वीज़े के लिए आपके पास कोई डिग्री होना ज़रूरी है, आपके पास अच्छी तालीम होना ज़रूरी है। अगर आप फ्रीलांसर वीज़ा लेते हैं लेबर का, इलेक्ट्रीशियन का, मतलब डाउन कैटेगरी का तो आपको क्या फ़ायदा फ्रीलांसर वीज़ा लेने का, ठीक है? आप ठीक है, ले लें आप, उसमें आप फिर सैलरीज वगैरह जाके ट्रांसफ़र करते रहें, अपनी लक आजमाएँ। हाँ ठीक है, आप उसमें भी मतलब कि अपना काम खुद करते हैं जाके तो उसमें एक अच्छी अमाउंट आप हैंडसम अमाउंट उसमें ट्रांसफ़र करते हैं तो इंशाल्लाह वीज़ा तो आपका फिर भी लग जाएगा, लेकिन एक अच्छा मायने होना भी बहुत ज़रूरी है। अच्छा तो मेरे ज़हन में जो बात आई तो मैंने कहा चले मैं आपके साथ ज़रा ये टॉपिक डिस्कस करूँ कि यार फ्रीलांसर वीज़ा जब आप लोग लेते हैं तो वो फ्रीलांसर वीज़ा की कॉस्ट आपको आ रही है साढ़े सात लाख, आठ लाख रुपया। तो अगर मैं सही कह रहा हूँ तो आप मुझे बताइएगा, ठीक है? जहाँ तक मेरा नॉलेज है, जो मैंने इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करके इस प्लेटफॉर्म से मैं आपकी तरफ आप तक पहुँचा रहा हूँ तो साढ़े सात आठ लाख रुपए का फ्री लांसर आपको वीज़ा पड़ रहा है, जो टोटल आपका खर्चा बाद में तकरीबन मेरा ख्याल है कि आठ नौ दस के करीब आपका पहुँच ही जाना है। ज़ाहरी बात आपने जाना है, टिकट लेनी है, अपनी तैयारी करनी है, वहाँ जाके रहना है, वहाँ अपनी रहाइश करनी है, काम ढूंढना है, सारा कुछ करना है तो दस लाख के करीब आपके पास अमाउंट होनी चाहिए। तो मैं आज बात करने वाला हूँ उन लोगों के लिए जो फ्रीलांसर वीज़ा लेके शौक़ रखते हैं कि हम आगे कहीं मूव करें किसी और कंट्री में। तो भाईजान आप कोशिश करें कि अगर आपके कोई अच्छे मतलब कि कोई दोस्त हैं और वो आप पे बिलीव करते हैं या आप उन पे बिलीव करते हैं तो अपने एक या किसी दो या तीन बंदे आप आपस में अपना एग्रीमेंट करें, कॉन्ट्रैक्ट करें, अपने थोड़े थोड़े पैसे डालें और आप ख़ुद अगर कोई आप में से कोई एक दोस्त भी अच्छा स्किल रखता है तो आप किसी मतलब वहाँ जाके दुबई में जाके अपना मतलब कि आप लाइसेंस लें, जैसे कि मतलब कि कोई एसी टेक्नीशियन है, प्लम्बर है, इलेक्ट्रीशियन है, कोई नीचे स्किल के लोग हैं तो उनका मतलब वो मतलब कि सोल मतलब कि प्रोपराइटर की अगर वो लाइसेंस लेते हैं तो तेरह हज़ार का आपका लाइसेंस विद आप मतलब कोई कंसल्टेंट पकड़ते हैं जो आपका लाइसेंस बना के देता है तो वो आपसे टोटल सोलह हज़ार रुपया, सोलह हज़ार दरम आपसे चार्ज कर लेगा। तो वो आप जब वो लेंगे तो उसके साथ फिर आप जितना चाहेंगे दस बारह वीज़ा का वीज़ा का आप कोटा भी ले सकते हैं। वो आप वीज़ा कल को आप वहाँ पे काम ढूंढते हैं, आप कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं कंपनियों के, आप वीज़ा निकालते हैं, वीज़ा सेल करते हैं, तो मेरा ख्याल है वो पाकिस्तानी टोटल आपका बनेगा तकरीबन सतारह अठारह लाख रुपया, तो आपके आराम से वो पैसे भी निकल आएंगे और आप आप अच्छे वहाँ सेटल भी हो जाएंगे, आप यूरोप भी जा सकते हैं। तो अगर आप एक बंदे के पास इतनी गुंजाइश नहीं है कि वो सोलह सतारह लाख रुपया खर्च करके अपनी कंपनी या एलएलसी कंपनी अपनी रजिस्टर्ड करवाए, जिसका तकरीबन ख़र्चा आजकल कोई बीस हज़ार दरम है, तो आप दो से तीन बंदे मतलब के साथ मिक्सअप हो जाएं, आप अपना मतलब कि एग्रीमेंट कर लें और आप जाएं दुबई में अपनी कंपनी ओपन करें। दो वीज़े तो आपको वैसे ही मिल जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद तीसरा वीज़ा जो बात कर लेते हैं, जो आप लोगों की मिन्नतें करते हैं जो मुझे आप मैनेजर का वीज़ा दे दें ये वो, तो वो आप मतलब कि ख़ुद से अपने मतलब के जो आप आप तीन पार्टनर होंगे, जैसे दो पार्टनर ने वीज़ा ले लिया कंपनी ऑन करने का, ठीक है, ती, तीसरे बंदे को वो मतलब कि मैनेजर का वीज़ा भी दे सकता है, अकाउंटेंट का वीज़ा भी दे सकता है। तो ये बड़ी आसान से मतलब इस तरह आसान सा हल है कि जैसे आपने अगर किसी को मतलब कि सात आठ लाख रुपए दस लाख रुपए दे रहे हैं तो वो आप दो बंदे मिक्सअप हो जाएं, आप वो मतलब कि आठ आठ दस दस लाख आप खुद डालें और ख़ुद अपनी एक कंपनी ऑन करें। यार एक आप वहाँ पे हैं मैनेजर, एक हैं आप वहाँ पे सुपरवाइज़र, ठीक है, आप आईटी हैं, मतलब कि आईटी के शोबे में हैं, किसी भी शोबे में एक आप हो रहे हैं कंपनी के ऑनर। तो मुझे आप ये बताएं कि कंपनी के ऑनर का वीज़ा बड़ा होता है या वो जो उनके पास जो एम्प्लॉयज़ हैं, चाहे वो किसी भी कैटेगरी के हैं, वो बड़ा वीज़ा बड़ा है। तो देखें कंपनी का वीज़े की एक आपको पता है एक वर्थ है कि आप वो ये मतलब कि कल को आप यूरोप का वीज़ा वहाँ से अप्लाई करते हैं तो उन्होंने देखना यार इस बंदे की यहाँ पे कंपनी है, ये कंपनी चला रहा है, तो उसमें भी ट्रांजैक्शन का कोई मसला नहीं है। आपको फ़िलहाल स्टार्टिंग में कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं भी मिलता तो फिर वही बात, मतलब हर जगह पे तो दो नंबरी हो रही है भाईजान, खुली सी बात है माजरत के साथ। तो आप वहाँ पे जाके अगर आपको फ़िलहाल कॉन्ट्रैक्ट नहीं भी मिलते तो आप कोई फेक कॉन्ट्रैक्ट बना के तो आप अपने अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करवा सकते हैं किसी से भी अगर आपके पास नहीं है। तो इस तरह सारे काम हो जाते हैं। तो कोशिश करें ना कि आप किसी और को मतलब कि आठ दस लाख रुपए दें, तो आप खुद जाके अपने कोई कंपनी ऑन करें, कोई सलोन बना लें, किसी कोई मोबाइल शॉप बना लें, किसी भी किस्म का काम कर लें, तो आपको उससे फ़ायदा होगा। तो बड़ी Dubai freelancer वीज़े की शोर मची हुई थी। मैंने कहा चलें मैं आप लोगों को थोड़ा सा जो मेरे ज़हन में आइडिया वो आपके साथ आइडिया शेयर करूँ ताकि किसी का शायद कोई भला हो जाए। तो बाकी इसी के साथ मुझे इजाज़त दें और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बाकी किसी को मेरी बात बुरी लगती हो तो सर माजरत और अल्लाह हाफिज़।